Hello students, let's see this question. Here we have to find the sum of this AP. First term बेटा 5 है और बेटा लास्ट टर्म हमें गिवन है 181 ठीक है, हमें इसका सम फाइंड करना है। डी बेटा है हमारे पास 30 माइनस फाइव मतलब 8। तो पहले तो हमें बेटा ये देखना पड़ेगा ये कौन सी टर्म है, है ना, तभी तो हम अपना सम का formula S N is equals to N by two A plus A N वाला भी लगा पाएंगे, है ना। तो हम सबसे पहले देखेंगे ये जो हमारी 181 है ये कौन सी टर्म है, इसका प्लेस फाइंड करेंगे। तो 181 ए हमारे पास है 5, एन हमें फाइंड करना है, डी है बेटा 8। 181 minus five is equals to N minus one into eight, कितना बचेगा बेटा 176। 8 बेटा इधर आएगा तो डिवाइड में आ जाएगा। 8 twos are 16, 8 twos are 16, n minus 1 is equals to 22, n is equals to 23. 23 बेटा यहाँ पर टर्म्स है। तो यहाँ पर बेटा ये कौन सी टर्म है, twenty third. Twenty three by two, A क्या है 5, ए एन क्या है बेटा, लास्ट टर्म क्या थी हमारी 181। 23 बाई 2 बेटा यहाँ पर कितना आ जाएगा 186, डिवाइड कर देते हैं, टू नाइन ज़ार एटीन एंड बेटा टू थ्री ज़ार सिक्स। ठीक है, अब बस हम 93 एंड 23 को मल्टीप्लाई कर देंगे, यही हमारा सम आ जाएगा। तो मल्टीप्लाई कर देते हैं 93 एंड 23, थ्री थ्री ज़ार नाइन, नाइन थ्री ज़ार ट्वेंटी सेवन, थ्री टू ज़ार सिक्स, नाइन टू ज़ार एटीन, नाइन सेवन प्लस सिक्स थर्टीन, एट प्लस थ्री इलेवन, टू वन थ्री नाइन। हमारे पास सम आ गया बेटा 2139। यही हमें फाइंड करना था। I hope this is clear to you. Thank you.